हेलो गाइस, मैं नदीम खान और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल NKPharmacyKnowledge में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप सभी फार्मेसी स्टूडेंट्स की फार्मेसी की क्लासेस और सारे सब्जेक्ट की तैयारी कैसे चल रही है। दोस्तों उम्मीद करता हूं और मैं ये प्रे करता हूं कि आप सभी अच्छे से मन लगाकर तैयारी कीजिए फार्मेसी की, क्योंकि एग्ज़ाम आएंगे, डेट आएगी तो दोस्तों अच्छा हमारी प्रिपरेशन अच्छी होगी, तैयारी अच्छी होगी तो हम अच्छे मार्क्स ला सकेंगे। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ मैं आपके लिए remedial biology का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, कैरेक्टर ऑफ living organism, जीवित जीवों के वर्ण। तो दोस्तों आज हम इस पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि आप वीडियो पर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, जिससे कि आपको remedial biology या किसी भी फार्मेसी सब्जेक्ट की कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों आज का हमारा ये टॉपिक, आज की हमारी ये क्लास स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, आप क्लास को कहीं भी मिस करके जाइएगा नहीं, जो भी वीडियोस को पूरा स्किप बिना किए पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हमारा कैरेक्टर ऑफ living organism, जीवित जीवों के वर्ण। तो दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं इसका क्या है introduction. All the living organism have some specific life process which are different from those of non-living organism. The basic life process are. तो दोस्तों देखते हैं कितने types के होते हैं हमारे। जैसा कि आप दोस्तों वीडियो में चार्ट पेपर पे देख पा रहे हैं, फर्स्ट नंबर पे हमारा दिया है ग्रोथ। जी हाँ दोस्तों, ग्रोथ इसका मीन्स मैंने Hindi में लिख दिया है ब्रैकेट में, जिसका मतलब होता है वृद्धि। और सेकंड पे हमारा मूवमेंट, जिसको हम गति, लय या झुकाव भी कहते हैं। और थर्ड नंबर पे दोस्तों हमारा रिप्रोडक्शन, जिसको हम प्रजनन, प्रतिरूप, दोनों में से कोई भी अपने हिसाब से जहां हमारा सही, जिसका मतलब जहां सही फिट होगा उसको अपने हिसाब से लगा सकते हैं। चार नंबर पे हमारा दोस्तों दिया है रिस्पॉन्सिवनेस ऑब्लिक कॉन्शियसनेस, प्रतिक्रियात्मक या फिर चेतना, होश, एहसास, कुछ भी। फाइव नंबर पे हमारा दिया है ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मतलब होता है व्यवस्थापन या फिर बनावट। छः नंबर पे दोस्तों हमारा दिया है रेस्पिरेशन, जिसको हम श्वसन या फिर सांस लेना कहते हैं।
और दोस्तों हमारा लास्ट और सेवन पॉइंट है एक्सक्रीशन, जिसको उत्सर्जन, मल या फिर मल त्याग कहते हैं। मल त्याग मतलब हमारी बॉडी में कहीं भी मल या बोलते हैं पस हो नहीं जाता है, अगर वो निकल जाएगा बाहर तो उसको बोल देते हैं मल त्याग, मतलब मल का त्याग हो गया। तो दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आज का टॉपिक, आज का वीडियो कैसा लगा, इंटरेस्ट आता है या नहीं आपको, अपने कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। और दोस्तों अगर किसी भी फार्मेसी स्टूडेंट्स के लिए किसी भी नोट्स या किसी भी टॉपिक वाइज वीडियो की ज़रूरत हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बता दीजिए, जिससे कि मैं आपकी डिमांड पूरी कर सकूं। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में इसी तरह के बायोलॉजी या किसी भी सब्जेक्ट के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, धन्यवाद।